तो स्वागत है आपका जोशी रिडिंग चैनल में आज मैं आपको गोल गला बनाना सिखाऊंगी तो देखिए मैंने अपने फंदे धा लिए हैं सबसे पहले हमने क्या करना है जो हमने पल्ले बनाए हुए हैं इनके हम एक साइड के सोल्डर जोड देंगे फिर हम उसके बाद इधर के सोल्डर से दूसरी वाले सोल्डर तक जितने भी फंदे हमें बीज में चाहिए आपको गला कितना धीला चाहिए और कितना टाइड चाहिए आप अपने अकॉर्डिंग फंदे ले लिजिए तो मुझे छोड़े बेवी के लिए बड़ा गला चाहिए धीला सा तो मै क्या करना है यह एक नीडल छोड़के हमने एक में फन दे डाले हैं तो देखिए अब मैं अपनी मशीन को चार नंबर के रखूँगी बॉडर के लिए और यह मैं अपना बॉडर बराना शुरू करती हूँ हमें जितना बड़ा गलाची हम उतनी सलाईया लगा लेंगे ज्यान रही है आपता बॉडर टाइट नहों कि देखिए हमें इसको पलटना है तो हम इसको खोड़ा ज्यादा ही बनाएंगे देखिए और अब मुझे क्या करना है लास्ट सलाईये में देखिए लास्ट मैं इससे सुई से बन करूँगी तो यह फंदे मुझे लास्ट में ढीले करने है तो मैं आठ नमबर पर इसको रखूंगी और दो सुलाईय में आठ नमबर पर लगाऊंगी तो दीखिए अब मैं वेल्ट निकाल लेती हूँ और यह में अपना पल्ला भी निकाल लेती हूँ दीखिए हम अपना पल्ला भाल में अब मैं आपको दिखाऊंगी कि यह बन के कैसा यह दिखिए हमने अपना जला बना लिया है और आप इसको अंजर को फोल्ड करके मैं इसे सुई से बंद करूंगी और ऐसे ही में इसका बगल बना लूँगी और यहाँ पर फिर हमें यह दो शूल्डर भी अंदर के लिए बाद में जोड लेने हैं यह देखिए अब यह हमारा गला ऐसे गोल बन जाएगा यह देखिए अब यह बन नहीं हुआ है तो इसलिए शेव में नहीं दिख रहे हैं तो देखिए दोस्तों इस तरह हम आसानी से अपना भोल गला मशिन में बना सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो फ्रीज वीडियो को लाइक कर दीना थैंक यू बाबाई